अब देखिए Bsc 2nd year वालों, आप इस वीडियोज़ में Botany में थर्ड paper में पढ़ेंगे fermentation या जिसको कहते हैं किण्वन। लास्ट वीडियोज़ में हमने आपको photophosphorylation, C A M P plants, C four plants ये सब बताए थे और इसमें आप पढ़ेंगे fermentation या किण्वन क्या होता है। देखो, हम बहुत उसमें बताएं आपको शॉर्ट में, ये प्रोसेस निम्न श्रेणी के प्लांट्स में पाई जाती है। ये ऑक्सीजन की एब्सेंस में होगी, ठीक। और ये श्वसन क्रिया वह श्वसन क्रिया है जिसमें क्रियाधार का पूर्ण ऑक्सीडेशन ना हो, किण्वन कहलाता है। ईस्ट सेल द्वारा शुगर के fermentation में अल्कोहल तथा सी ओ टू बनता है। क्या है ये? ग्लूकोज सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, इससे क्या बना? C two H five O H plus two C O two और एनर्जी रिलीज हुई। ये प्रोसेस वह है जैसे आपने गांव में देखा होगा, जो कच्ची वाइन या शराब निकालते हैं तो उसको बिल्कुल बंद कर देते हैं, एयर टाइट सीरे को या चीनी को घोल करके बंद कर देते हैं कि उसमें ऑक्सीजन ना जाए। तो वो पूरा प्रोसेस जो अल्कोहल बना है वही है, इसी को हम fermentation कहते हैं। इसकी प्रोसेस निम्न प्रकार होती है: अल्कोहलिक fermentation, लैक्टिक एसिड, और ये क्या है? सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स एंजाइम कौन सा है, इसकी उपस्थिति में होगी, और two C two H five O H plus two C O two plus twenty four kilo calorie जो है एनर्जी रिलीज होगी। दूसरा टाइप क्या है इसका, ये आप जो देख रहे हो क्या लिखा है, निम्न प्रकार होगी। तो ये है अल्कोहलिक fermentation और इसमें ये आ गए आपके, ये पहला क्या हो गया अल्कोहलिक में ये, और ये जो दूसरा है ये किसका है एग्जाम्पल, ये है लैक्टिक एसिड का। क्या है ये? Two C H three C double C O C double O H plus two N A D H two, और इसमें क्या बना? Two C H two C H O H C double O H plus two N A D, ये बना लैक्टिक एसिड। तो ये क्या था? अल्कोहलिक fermentation और लैक्टिक एसिड fermentation. और तीसरा है ये एसिटिक एसिड fermentation. ये क्या है? C six H five O H plus O two और C H three C double O H plus H two O plus एक सौ अठारह किलो कैलोरीज एनर्जी निकलती है। इस fermentation का महत्व क्या है? नंबर वन, इस प्रोसेस में ऑक्सीजन की अनुपस्थिति या ये प्रोसेस ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है तथा इसमें रेस्पिरेशन मैकेनिज्म सिंपल होती है। दूसरा, इनमें एंजाइम रिएक्शन को इंड्यूस्ड करते हैं। तीसरा, इन क्रियाओं में ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल से एटीपी के दो मॉलिक्यूल्स उत्पन्न होते हैं। तीसरा, रेस्पिरेटरी क्वेशेंट, इसमें क्या होगा? रिलीज CO2 का वॉल्यूम तथा एब्जॉर्ब ऑक्सीजन के वॉल्यूम का रेशो होता है। ये आपका नेक्स्ट शॉर्ट नोट्स इसी से रिलेटेड है, रेस्पिरेटरी क्वेशेंट किसे कहते हैं। रेस्पिरेटरी क्वेशिएंट जो पिछले वीडियो में भी हमने बताया था। देखो ये है आर क्यू बराबर रिलीज सी ओ टू बटे वो आर क्यू बराबर रिलीज सी ओ टू वॉल्यूम बटे एब्जॉर्ब ऑक्सीजन वॉल्यूम। इससे पहले वाले वीडियोज़ में बताया था कि अगर हम जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है उसके वॉल्यूम को ऑक्सीजन जो एब्जॉर्ब होती है उस वॉल्यूम से डिवाइड कर दें तो हमारा वे श्वसन गुणांक निकल आता है। अब जो आपसे पूछा जाता है कि निम्न में इसका श्वसन गुणांक कितना होगा, जैसे कार्बोहाइड्रेट का पूछ लिया, ऑर्गेनिक एसिड का पूछ लिया, प्रोटीन का पूछ लिया, या ऐसे पूछ ले निम्न में से एक किसका होता है, इसका नाम दे दिया कार्बोहाइड्रेट का, पूछा जरूर जाता है ये। तो कार्बोहाइड्रेट का वन, ऑर्गेनिक एसिड का फोर, प्रोटीन का पॉइंट एट से पॉइंट नाइन, फैट का पॉइंट सेवन, साइट्रिक एसिड का one point three three, malic acid one point three three, succinic acid one point one four. और जो अंकुरित होते हुए कैस्टर सीड्स हैं उनका पॉइंट फोर या लेस देन, सबसे कम इसी का होता है। ये रहे आपके श्वसन गुणांक किसके, विभिन्न ऑर्गेनिक एसिड्स के। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियोज़ में आप पढ़ोगे पेंटोज फास्फेट पाथवे। और ये जो था आपका बहुत इम्पोर्टेंट था, जिसमें आपने श्वसन गुणांक और।